हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको भी ऐसा महसूस होता है कि आपके साथ कुछ घटित होने वाला है और जो आपके लिए अच्छा नहीं है, या आपके साथ कुछ अशुभ होने वाला है, आपका मन बहुत ही विचलित हो रहा है, किसी भी चीज़ में मन नहीं लग रहा आपको, या ऐसा लग रहा है आपको कि कोई तकलीफ आने वाली है, कोई रोग होने वाला है, तो उस समय यदि शिवपुराण का ये महा उपाय कर लिया जाए तो मन में जो व्याकुलता अजीब तरीके की चल रही है वो समाप्त हो जाती है और जो मन में ऐसा लग रहा है कि कुछ अशुभ होने वाला है वो शुभ में परिवर्तित हो जाता है। आइए जानते हैं ऐसा कौन सा उपाय है। तो देखिए, आप सात दुर्वा को लेकर अशोक सुंदरी वाली जगह पर पहले चंदन का लेपन कर दो, उसके बाद सात दुर्वा को वहीं रख दो। लेकिन हाँ, दुर्वा का मुंह शिवलिंग की तरफ रखना और दुर्वा की डंडी जिस तरफ से शिवलिंग से पानी गिरता है उस तरफ रखना। उसके बाद अपने हाथ से उस दुर्वा को स्पर्श करके अपने मन में भोलेनाथ का स्मरण कर आपके मन में जो गलत विचार उत्पन्न हो रहे हैं, अशुभ विचार उत्पन्न हो रहे हैं, उनको समाप्त करने के लिए बाबा से कहना और उसके बाद उसी दुर्वा को घर ले आकर एक लोटे में जल भर लेना। उसके बाद उस दुर्वा को उसी में डालकर पूरे घर में ये जल छिड़क देना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए। जो आपने पूजा की है, बाबा से विनती की है, वो ऊर्जा पॉजिटिव में बदलेगी और आप देखना आपको खुद ऐसा महसूस होगा कि स्वयं शंकर भगवान ने अपना गंगा जल भेजा है, पूरे घर को पवित्र कर दिया है। आपके मन की जो व्याकुलता थी वो व्याकुलता ऐसे समाप्त हो जाएगी जैसे कभी थी ही नहीं।
और वैसे भी हमारे महादेव कहते हैं, अकाल मृत्यु वो मरे जो कर्म करे चंडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। हर हर शंभो।